नमस्कार, मैं राशिगौर, आपकी अपनी अस्ट्रोलिजी इन्वास्तु एक्सपर्ट, आज बुलबुल शॉप में आपके लिए एक और खास विडियो लेके आए हूँ, आज हम बात करेंगे दिये के बारे में, दीपक या दिया जलाने से हमारे लाइफ में क्या-क्या फा अगर हम बात करते हैं संकट मोचन की, पजरंबली की या फिर लक्षपी मा की तो उन्हें जैसमिन ओयल बहुत पसंद है, जिसको हम चमेली का तेल कहते हैं, अगर उनको खुश करना है तो चमेली के तेल का दिया जलाने से बहुत फाइदा मिलता है, इसी तरीके से अगर मालेफिक एफेक्स को कम करना है, जैसे कि आपको जोडों में दर्थ हो रहा है, या रोग आपका पीछा नहीं छोड़ है, या किसी ना किसी वज़े से कही ना कही शनी देव का प्रकोप है, साड़े साती चल रही है, तो ऐसे में आपको सरसों के तेल का दिया, यानि मस्टर जलाना चाहिए, या अब दिन के वक्त ना जलाए, कोशिश करें कि इसको अब शाम को जलाए, खासकर उस ताइम पे जब संसेट हो रहा हो, जिसको हम कहते हैं, कि सूर्य धल गया है, और दिन धल गया है, और अब शाम शुरू हो गई है, उस समय सरसों का तेल का दिया जलान करें, तो यह ऐसा दिया है कि आप जब ही चाहें, जला सकते हैं, रोज सुभा जला सकते हैं, नहाने के बाद जलाएं, यह अपने इश्ट देव के लिए, अपने कुल देव के लिए, यह आप अपने विष्णु जी के लिए, अपने शिव जी के लिए, फो एनी गौज आपको enlightenment होती है आपका दिमाग जो होता है वो clarity के तरफ जाता है आप decisions better ले पाते है जो आपका soul होता है वो elevated महसूस करता है gradually you start to elevate your inner soul you start to elevate your mind to a higher level अगर आप इस practice को अपने life में रोज ले आए कि आपने रोज सुभा दीपक जलाना है खासकर altar में और सच्चे और अच्छे मन से तो आप देखेंगे that over a period of time आपके life में कोई भी समस्या होगी या कभी भी आप दो राहे पे खड़े होंगे तो somebody or the other will come into your life like a guiding light और वो आपको रास्ता खुद भी खुद दिखाएगा this is the power of lighting दो दिया so I hope you liked this video अगर पसंद आया हो तो like और share बटन जरूर दबाए कोई comments है तो comment box में comment करे और ऐसे भी videos आगे देखने के लिए मेरा profile follow करते रहे until next time bye bye